Mission Mathematics question of the day. Classify the following algebraic expression as polynomials और नॉन POLYNOMIALS बेटा तो हमें क्या करना है? पहले तो हमें बहुपद और गैर बहुपद की पहचान पता होनी चाहिए। बहुपद कब होता है एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन? जब उसमें वेरिएबल की पावर एक होल नंबर हो, पूर्ण संख्या हो, यानी कि वो घटा में नहीं होनी चाहिए और बटा की भी नहीं होनी चाहिए। रैशनल नंबर में अगर आपका नीचे डिनोमिनेटर में वेरिएबल चला जाता है तो भी वो पॉलिनोमियल नहीं होगा। तो यहाँ पे पहला है हमारे पास x की पावर सिक्स माइनस नाइन, तो इसमें x की पावर कितनी है? पॉजिटिव है, नेचुरल नंबर है, तो इसका मतलब ये एक पॉलिनोमियल है। सेकंड देखेंगे a की पावर फाइव माइनस ए की पावर माइनस थ्री, अब ये वेरिएबल है, इसकी पावर माइनस में आ गई, इसका मतलब पूरा ही एक्सप्रेशन पॉलिनोमियल नहीं है। सभी वेरिएबल्स की पावर एक पूर्ण संख्या होनी चाहिए। थर्ड देखेंगे y power four minus y की पावर माइनस थ्री, अगेन ये भी एक पॉलिनोमियल नहीं होगा। नेक्स्ट है हमारे पास b की पावर सिक्सटीन प्लस b की power twelve minus b upon seven. अब सेवन हमारा कांस्टेंट है, हमें सिर्फ वेरिएबल की पावर चेक करनी है, वो नीचे बटा में नहीं होनी चाहिए और ना ही घटा में, तो इसका मतलब ये एक पॉलिनोमियल है।